Hi everyone, welcome back to this video. तो आपने टाइटल से देख ही लिया होगा, एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। SAI academy के NCOE के ट्रायल्स होने वाले हैं बहुत ही जल्दी। विद इन टेन डेज सारे सेंटर्स के NCOE trial स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आपको नहीं पता है तो SAI का मतलब है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और NCOE का मतलब है national centre of excellence. NCOE एक नेशनल लेवल पे स्कीम बनाई है SAI ने, जितने भी स्पोर्ट्स पर्सनस हैं उनके लिए। ये जो NCOE है ये SAI अकेडमीज़ का ये एक बेहतर मॉडिफाइड वर्जन है। NCOE के अंदर आपको वर्ल्ड क्लास कोचिंग मिलती है, world class equipments, diet, nutritionist, psychologist, masseur, everything that you can think of as an athlete you get at all the NCOE centers. ये जो ट्रायल्स हैं ये atletics के लिए होने वाले हैं। पहले जल्दी जल्दी मैं आपको ये बता देती हूँ कि ट्रायल्स कौन-कौन से सेंटर्स में होने वाले हैं और उनकी dates क्या है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी आपको कौन से Certificates चाहिए, क्या-क्या Documents चाहिए, आपके कहाँ मेडल होने चाहिए जिससे आप वहाँ पे सिलेक्शन ट्रायल्स के लिए अपीयर हो सकते हो और एज रिक्वायरमेंट क्या होगी। आगे बताने से पहले I'd like to request you to spare a moment to subscribe this channel so that you don't miss any such videos in the future. तो इस बार atletics के लिए टोटल सिक्स सेंटर्स के अंदर, NCOE सेंटर्स के अंदर ट्रायल्स होने वाले हैं। सबसे पहले NIS Patiala, जहां हर कोई जाना चाहता है, सबसे पहले मैं वहां का बताती हूँ। वहां पे ट्रायल्स ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स फरवरी को होंगे। NCOE Kolkata में एक से तीन March, NCOE Bangalore में six to seventh March, NCOE Sonipat में twenty seven to first March, NCOE Lucknow में twenty seventh to twenty eighth March और Bhopal के जो NCOE सेंटर है उसके अंदर ट्रायल्स हैं फिफ्थ टू सिक्स्थ मार्च। अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है जिसमें ये बताया हो कि कौन से सेंटर्स में कौन से इवेंट्स के ट्रायल्स होंगे। सबसे पहले मैं आपको बैंगलोर का बता देती हूँ क्योंकि बैंगलोर का आ गया है। बैंगलोर में जिन इवेंट्स के ट्रायल्स होने वाले हैं वो हैं long distance, middle distance, sprints, race walk और जंप्स। और ये जो ट्रायल्स हैं वो रेजिडेंशियल और नॉन रेजिडेंशियल दोनों के लिए ही हो रहे हैं, यानी कि अगर आपने वहाँ रहना है तो वो रेजिडेंशियल कहलाएगा और अगर आप बाहर से आके ट्रेनिंग करते हो वो है नॉन रेजिडेंशियल। जैसे हम स्कूल में जाते थे तो जो बच्चे हॉस्टल में रहते थे वो होते थे रेजिडेंशियल स्टूडेंट्स, और जो हम जो बाहर से अगर जाते थे पढ़ने के लिए स्कूल में तो वो हम लोग नॉन रेजिडेंशियल स्टूडेंट्स होते थे। उसी तरीके से NCOE में भी ये है और बैंगलोर के अंदर रेजिडेंशियल नॉन रेजिडेंशियल दोनों के लिए ट्रायल्स हो रहे हैं।
और अगर आप वहाँ अभी as a non residential athlete practice कर रहे हो तो आप ये ट्रायल्स में अपीयर हो सकते हो रेजिडेंशियल होने के लिए। इन सभी सेंटर्स में कहाँ पे ट्रायल होने वाला है, वो जो एड्रेस है हर एक सेंटर का, वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। अब मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ कि बाकी के जो सेंटर्स हैं उनमें कौन से इवेंट्स के ट्रायल्स होंगे। तो बैंगलोर का तो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, इसलिए वहाँ का तो पक्का है कि वहाँ इन इवेंट्स के ट्रायल्स होंगे। जो बाकी के सेंटर्स हैं उनमें जो लास्ट ईयर हमें बताया था कि कौन से सेंटर में कौन से ट्रायल्स होंगे, वो मैं आपको बता देती हूँ। उसमें ऐसा कोई मेजर चेंज नहीं होगा, जो लास्ट ईयर इवेंट्स थे वही इवेंट्स के इस साल भी ट्रायल्स होंगे। तो पटियाला के अंदर जिन इवेंट्स के ट्रायल्स होने वाले हैं वो हैं स्प्रिंट्स, हॉरिजॉन्टल जंप्स जो कि है long jump, triple jump, throws, all four throws, shot put, discus, hammer and javelin, and combined events जो कि है हेप्टाथलॉन और डेकाथलॉन। NCOE सोनीपत में ट्रायल्स होंगे स्प्रिंट्स के, थ्रोज के, कंबाइंड इवेंट्स और रेस वॉक्स। आगे बताने से पहले I'd like to remind you, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हो और बेल आइकन प्रेस कर देना so that you don't miss any new videos. NCOE का जो सेंटर Bhopal में है उसके अंदर मिडिल डिस्टेंस के ट्रायल्स होने वाले हैं। Lucknow में मिडिल डिस्टेंस और लॉन्ग डिस्टेंस इवेंट्स के ट्रायल्स होंगे और Kolkata में स्प्रिंट्स एंड कंबाइंड इवेंट्स। तो ये सारे अलग अलग सेंटर्स में अलग अलग ये जो ट्रायल्स होने वाले इवेंट्स के वो मैंने आपको मेंशन कर दिए हैं। इसमें से बैंगलोर के लिए उन्होंने हमें खुद से sai ने एक नोटिफिकेशन सर्कुलर निकाला है जिसमें उन्होंने मेंशन किया, और बाकी सारे ये इवेंट्स हैं जो हमें लास्ट ईयर इन्फॉर्म किए थे। एक और चेंज जो हमें देखने को मिला है, जो NCOE Lucknow के लिए सर्कुलर आया है उसके अंदर कोई भी एज ग्रुप मेंशन नहीं है, यानी कि वो ओपन है, आप किसी भी एज के हों आप वो ट्रायल्स देने जा सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। और जहाँ तक है ये सारे सेंटर्स में ऐसा ही होगा, कोई एज ग्रुप नहीं होगी। बट एज ग्रुप अगर होती है तो लास्ट ईयर मेंशन हुई थी 16 टू 21 ईयर्स, ये एज ग्रुप थी लास्ट ईयर NCOE के ट्रायल्स के लिए। इसके अलावा अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एथलीट है तो वो 23 तक भी कंसिडर कर रहे थे, बट Lucknow के अंदर कोई भी एज कैटेगरी नहीं है। तो यही होप रहेगी कि बाकी के जो NCOE सेंटर्स हैं उनमें भी एज कैटेगरी ना हो। अब मैं आपको बताती हूँ इन ट्रायल्स के लिए अपीयर होने के लिए आपको कौन-कौन से Certificates चाहिए। तो सबसे पहले अगर आपने कोई भी इंटरनेशनल कंपटीशन खेला है तो आप ऑटोमेटिकली क्वालिफाई हो जाते हो ट्रायल्स में अपीयर होने के लिए। तो ये जो Certificates हैं ये सिलेक्शन के लिए नहीं है, ये वहाँ जाके ट्रायल्स देने के लिए है। उसके बाद आपके सारे नंबर्स ऐड होंगे, बाकी सारे बच्चों के बीच में से जितने उनके पास सीट्स होंगी वो लोग उन्हें सिलेक्ट करेंगे। तो ये जो Certificates हैं ये अपीयर होने के लिए हैं, ट्रायल्स के अंदर जाने के लिए हैं। पहला, अगर आपने कोई इंटरनेशनल कंपटीशन खेला है। दूसरा है, अगर आपने किसी भी senior nationals, junior nationals, youth nationals या निट जैम चैंपियनशिप में अप टू 8th प्लेस हासिल करी है तो आप NCOE के ट्रायल्स के लिए एलिजिबल हो। और ये जो कॉम्पिटिशन हैं ये सारे AFI के अंडर होने चाहिए, यानी कि athletics फेडरेशन ऑफ इंडिया जो कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज करवाता है उन कॉम्पिटिशन्स में अगर आपके अप टू 8th पोजीशन है तो।
नेक्स्ट है, अगर आपने Khelo India youth games, SGFI या ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी में अप टू फोर्थ प्लेस अगर आपकी है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ इन कॉम्पिटिशन्स में, तो आप जा सकते हो। नेक्स्ट है, जितने भी जोनल कॉम्पिटिशन्स होते हैं, नॉर्थ जोन, वेस्ट जोन, इनके अंदर अप टू थर्ड यानी कि फर्स्ट, सेकंड या थर्ड हो आप, उसका सर्टिफिकेट है या रिजल्ट की कॉपी है तो आप जा सकते हो। ये भी AFI के द्वारा ही कंडक्ट किए होने चाहिए। और एक और चीज़ है, बहुत से लोग बोलते हैं कि हमारा सिर्फ स्टेट में मेडल था, हमारा नेशनल्स में नहीं आ पाया, तो आपके लिए भी एक अच्छी न्यूज़ है, अगर आपका स्टेट में गोल्ड मेडल है तो भी आप जा सकते हो। स्टेट भी AFI के अंडर ही होना चाहिए। Now let's look at what documents you will need. आप जब वहाँ ट्रायल्स के लिए अपीयर होने जाओगे तो आपके पास क्या-क्या Documents होने चाहिए। पहला है आपका date of birth certificate, second your Aadhaar card, तीसरा है आपके जो स्पोर्ट्स के अचीवमेंट के Certificates हैं, आपने जो जो अचीवमेंट्स आप मेंशन करोगे फॉर्म में, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के Certificates, मार्कशीट्स मतलब टेंथ के ट्वेल्थ के जो भी हैं आपके पास, और दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो। तो ये सारे Documents हैं जो आपको वहाँ लेके जाने हैं। नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ आपको वहाँ क्या-क्या फैसिलिटीज़ मिलेंगी। वर्ल्ड क्लास कोचिंग मिलेगी, एक्सपर्ट पैनल ऑफ कोचेज होंगे सभी NCOE सेंटर्स में, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर और इक्विपमेंट्स मिलेंगे, कोई भी इक्विपमेंट आपको चाहिए वो आपको यहाँ सेंटर्स में मिलेगा। Physiologist, strength and conditioning expert, physiotherapist, masseurs और आपके जो भी मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे वो भी यहाँ कवर्ड होंगे। तो बहुत सारे फ़ायदे आपको वहाँ मिल रहे हैं। और स्क्रीन पे आप देख सकते हो जो एक्सपेंसेस का डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी sai ने मेंशन कर रखा है। अब बारी आती है Application Form की। Application Form जो है इसका लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और मैं वो जो Application Form है उसको मेरे, अ, यूट्यूब कम्युनिटी और यूट्यूब स्टोरी दोनों पे अपलोड कर दूंगी, तो आप वहाँ से उसका स्क्रीनशॉट खींच के या डाउनलोड कर सकते हो और उसको भर के लेके चले जाना। अब बारी आती है कि आपके जो इवेंट होंगे उसके अंदर ट्रायल्स में क्या-क्या होगा। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हर एक इवेंट के सामने सिलेक्शन ट्रायल मेंशन कर रखा है, ये सभी के लिए लिए जाएंगे। इसके अलावा जो आपका अपना इवेंट है, हंड्रेड मीटर है तो हंड्रेड मीटर का टाइमिंग लिया जाएगा, शॉर्ट पुट थ्रो है तो उसको मेजर किया जाएगा। तो ये सारे ट्रायल्स आपके वहाँ पर होंगे। ये जो ट्रायल्स होते हैं ये दो दिन के लिए होते हैं, बट इनमें आगे पीछे हो सकता है। यहाँ पे लास्ट ईयर इन्होंने बताया था फर्स्ट डे एथलीट्स का रजिस्ट्रेशन होगा, सारे Documents वेरीफाई होंगे, जो आप Application Form फिल करोगे वो सबमिट होएगा सभी Documents के साथ, और आपके टेस्ट होंगे। और सेकंड डे आपके इवेंट स्पेसिफिक ट्रायल्स होंगे। तो ये स्विच भी हो सकता है, हो सकता है फर्स्ट डे Documents वेरीफाई होके ट्रायल स्टार्ट हो जाए, तो इसमें आगे पीछे हो सकता है, पर ये सारी चीज़ें हैं जो आपके ट्रायल्स में जाओगे तब होगी। तो मैंने पूरा डिटेल में मेंशन कर दिया है यहाँ पर आपको कौन-कौन से Certificates चाहिए, ट्रायल्स कहाँ पर किस इवेंट के कौन सी dates में हो रहे हैं, Application form कैसा दिखता है और आपको वहाँ क्या क्या Documents चाहिए होंगे। तो I wish you all the very best. Last year जब मैंने यही वीडियो अपलोड करी थी SAI academy के ट्रायल्स की, तो उनमें से जो Patiala के अंदर बच्चे आए थे उनमें से कईयों ने मुझे आके बोला था कि दीदी हमने आपकी वीडियो देख के हमें ट्रायल्स के बारे में पता चला और हमारा सिलेक्शन हो गया, ये भी हमें आपने जो यूट्यूब पे पोस्ट किया था उससे ही पता चला। तो वो सुन के मेरे को बहुत खुशी हुई। वो बच्चे अभी भी वहाँ ट्रेनिंग कर रहे हैं, वो थ्रोज के थे। आप किसी भी इवेंट पे हो, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होएगी। आप इसे पूरा देखो, पूरा समझो और I wish you all the best. I hope आप ट्रायल्स में जाओ और आपका सिलेक्शन हो जाए। थैंक्स।